नमस्कार दोस्तों दोस्तों gaurav taneja यानी कि flying beast को तो आप सब जानते ही होंगे। ये एक इंडियन व्लॉगर हैं और टीवी पर भी बहुत ज़्यादा एक्टिव रहते हैं, tweeter पर भी ये बहुत एक्टिव रहते हैं। हाल फिलहाल में इन्होंने अपने tweeter अकाउंट पर एक फ़ोटो पोस्ट किया जिसमें उन्होंने बताया कि grah pravesh पूजा हो रही है और वो हवन करते हुए नज़र आ रहे हैं और उन्होंने पोस्ट में अपने लिखा, Hinduism is a science based way of life. साथ में उन्होंने भोपाल गैस त्रासदी का भी जिक्र किया और हवन के महत्व को बताया। बस फिर क्या था, काले अंग्रेज जर्मन के हमारे भाई ने इस Tweet का जवाब देते हुए उनसे क्वेश्चन पूछ लिया, क्या आप बता सकते हैं कि कौन सी गैस निकलती है? सी ओ टू है, सी ओ है, एन ओ एक्स है, इस प्रकार की उन्होंने गैसेस के नाम बता दिए। आपको बताती चलूँ कि जिस जर्मनी में बैठकर इनको भारत की हर एक बुराई ही नज़र आती है, वो जर्मनी भारत के वेदों पर बहुत विश्वास करता है, संस्कृत भाषा को सबसे उत्तम भाषा मानता है, वेदों पर विश्वास करता है, उस पर रिसर्च करता है और वेदों को बचाने का श्रेय भी जर्मनी को ही जाता है। मैं कोई चिंतक, विचारक या साइंटिस्ट तो नहीं हूँ, लेकिन क्योंकि मेरे घर में यज्ञ होता है, वैदिक रीति से होता है, इसलिए मैं आपको सामान्य अग्नि और वैदिक अग्नि के अंतर को बता सकती हूँ। सामान्य अग्नि के धुएं में आप खड़े नहीं हो सकते, लेकिन जहाँ यज्ञ हो रहा हो उसके धुएं में आप आसानी से बैठ सकते हैं, यदि उस यज्ञ में प्रयोग की जाने वाली समिधाएं और सामग्री और घृत शुद्ध है और समिधाएं भी असली हैं, यानी कि खराब लकड़ी की नहीं हैं, आम की हैं, पीपल की हैं या फलों के वृक्ष इत्यादि की हैं, तो उससे निकलने वाला धुआं, उससे निकलने वाली अग्नि आपको एक अलग प्रकार का सुकून, शांति देती है, पॉजिटिव एनर्जी पैदा करती है और वातावरण को शुद्ध करती है। oxyzen का तो मैं आपको नहीं कह सकती क्योंकि मैं एक साइंटिस्ट तो नहीं हूँ, लेकिन उस एनर्जी को मैं फील कर सकती हूँ और आप भी फील करेंगे यदि आप एक पवित्र यज्ञ में बैठेंगे। ये यज्ञ शांति कुंज में भी होता है और आर्य समाज में भी होता है, गुरुकुलों में भी होता है। पौराणिक सनातनी पंडित जिस प्रकार का यज्ञ करते हैं उसकी मैं गारंटी नहीं लेती हूँ। दोस्तों, वेदों के कई मंत्रों पर रिसर्च हो चुकी है और वो सही साबित हुए, और जब वो सही साबित हुए तब उनको माना गया, लेकिन इसका मतलब ये नहीं था कि जब तक वो सही साबित नहीं हुए थे तो वो गलत थे। आपने उसको सही समझा नहीं था, लेकिन वो तो सत्य थे। यानी हर चीज़ जो हमें मालूम नहीं है, ज़रूरी नहीं है कि वो है ही नहीं या उसका कोई अस्तित्व नहीं है। उसको ना होना मानना गलत है जब आपको जानकारी नहीं है। दोस्तों, इन इन प्रकार के लोगों को मैं असली एनालाइज करने वाला चिंतक विचारक नहीं मानती, क्योंकि इनका एनालाइज केवल एक तरफा होता है। ये लोग तब क्वेश्चन नहीं करते जब बकरा ईद पे इतने सारे बकरों की कुर्बानी दी जाती है, तब इनके मुंह में दही जम जाती है। तब ये कुछ नहीं कहते जब ऊंचा पजामा और लंबा कुर्ता पहन के लोग घूमते हैं, जालीदार टोपी पहनते हैं जिसका फैशन से कोई वास्ता नहीं है, तब इनके विचार मर जाते हैं, तब ये कुछ नहीं कहते हैं। जब नॉनवेज लोग खाते हैं तब इनकी साइंस कहीं भी काम नहीं करती कि उस जीव में भी प्राण थे, वो भी जीवित था, तब इनकी सारी साइंस ख़त्म हो जाती है। मुझे नहीं पता कि flying beast इनके जवाब देंगे कि नहीं देंगे, लेकिन मुझसे नहीं रुका गया और मैंने जो मुझसे बन पड़ता था मैंने किया। आप क्या कहते हैं इस बारे में?